तो फाइनली निफ्टी ने टच किया all time high, almost 23,000 level पे आते आते रुक गए, नो सात पॉइंट से रुक गए। लेकिन क्यों Nifty all time high touch किया, उसके काफी सारे रीजंस हैं और आज हम बात करने जा रहे हैं क्या मेन फाइव रीजन है जिसकी वजह से मार्केट ने ऑल टाइम हाई टच किया। ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहेगा, तो प्लीज एंड तक बने रहे। ऑल्सो आपने काफी लोगों ने क्वेश्चंस पूछे थे कल कमेंट बॉक्स में, तो I am going to answer each and every question. So guys, in this session no we are going to talk about क्यों एक तो मार्केट बढ़ा है, also some of the stocks we are going to talk in detail, क्योंकि काफी स्मॉल कैप और मिड कैप के क्वेश्चंस आए वो मुझे मैं आज लेने जाऊँ। तो चलो पहले बात करते हैं क्यों फाइव रीजन से बेसिकली स्टॉक मार्केट बढ़ा। अच्छा, उससे जाने से पहले अगर आपके कोई क्वेश्चन है put it in the comment box, I try to take it next time. So पहली बात जो हम लोग बात करते हैं कि मार्केट ऑल टाइम टू किया, द फर्स्ट रीजन इज कल आपको पता होगा ऑलमोस्ट 2.1 लाख करोड़ का डिविडेंड जो आरबीआई ने गवर्नमेंट को दिया है, एक one of the main reason वो था। अब आप बोलोगे यार उससे हमें क्या मिल रहा है यार, वो तो आरबीआई ने गवर्नमेंट को दिया है। देखो एक सिंपल सा रीजन, अगर 2.1 लाख का आपको इतना बड़ा डिविडेंड मिलता है जो गवर्नमेंट ने बजट किया था सिर्फ 1 लाख करोड़ का, ऑलमोस्ट डबल मिला है। तो ये चीज बताता है कि आरबीआई एक तो कितनी अच्छी तरह से फंक्शनिंग कर रहा है, उनका एक बड़ा ट्रेजरी गेन हुआ है, अराउंड 1.4 लाख करोड़ रुपीस आपका उनका गेन हुआ है थ्रू ट्रेजरी ओनली, क्योंकि बॉन्ड्स के इंटरेस्ट काफी हाई थे और जब आरबीआई कहीं और इन्वेस्ट करती है तो उनको वो बॉन्ड इनकम, जो उनको इनकम मिलती है, फॉरेक्स इनके इंटरेस्ट इनके इनकम मिलती है, वहां से उनको ज्यादा गेन, ऑल्सो वो करेंसी प्रिंट का वो सबका मिला है। 2.1 लाख करोड़ छोटी फिगर नहीं है। ओके, अगर आप बात करो तो गवर्नमेंट ने डिसइन्वेस्टमेंट का 50,000 करोड़ का ऑलमोस्ट बजट किया था, उसके सामने उनको ऑलरेडी 2.1 लाख करोड़ मिल रहा है। अब ये किस गवर्नमेंट को फायदा होगा, जो पावर में आने वाली है, तो जो इलेक्शन जीतेगा उनको ये बहुत ही बड़ा बेनिफिट मिलेगा। इससे क्या होगा, आपका फिस्कल डेफिसिट भी नीचे जाएगा, अराउंड 0.20 टू 0.30 का डायरेक्ट इंपैक्ट होता है फिस्कल डेफिसिट को। और जब फिस्कल डेफिसिट कम होता है आपका लेंडिंग रेट कम होता है। देखो एक सिंपल सी बात है, क्या फिस्कल डेफिसिट क्या है, जस्ट लेमन लैंग्वेज में बताऊं, आपका जो बेसिकली इनकम होती है माइनस जो खर्चा होता है गवर्नमेंट का, तो जो इनकम होती है वो tax revenue and all that, correct, और जो खर्चा होता है रोड ट्रांसपोर्टेशन में जो वो खर्चा करते हैं, स्कीम्स में खर्चा, तो वो जो डिफरेंस होता है उसके फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। तो फिस्कल डेफिसिट भी अराउंड 5% से नीचे की बात कर रहे थे, तो 0.20 बेसिस पॉइंट से उसको डायरेक्ट इंपैक्ट करता है। अगर वहां इंपैक्ट आता है तो क्या होता है, आपकी यानी स्ट्रेंथ बढ़ती है, तो आपके जो लैंडिंग रेट्स होते हैं ना वो कम होते हैं। तो जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल बताओ, अगर अगर वर्ल्ड बैंक को किसी को लोन देना है तो वो कौन सी कंट्री को ज्यादा लोन दे सकती है इजीली, जहां उनकी इकोनॉमिक कंडीशन सही हो। तो फिस्कल डेफिसिट में जैसे ये एक गैप आता है तो उनका जो टारगेट था वो वो इजीली अचीव कर सकते हैं और इंटरेस्ट रेट भी आगे जाके कम हो सके। ऐसा तो नहीं है कि आरबीआई कल के कल बेसिकली ये कम करने वाले इंटरेस्ट रेट, लेकिन हाँ जैसे यूएस फेड रेट अपना रेट कम करेंगे, आरबीआई कम करेंगे, तो वो तो यूएस तो करने वाले जुलाई अगस्त सितंबर में भी अराउंड दैट बात चल रही है। लेकिन कल पॉवेल की जो कमेंट्री थी उसके हिसाब से तो वो दे आर नॉट होपफुल के कुछ कुछ तो बोले कि ये साल में रेट कट ही नहीं होगा। चलो जब भी होगा maybe at the year end अगर होता है उसके बाद ही इंटरेस्ट रेट कट होगा, लेकिन the chances are more that RBI थोड़े फास्ट लेवल पे रेट कट करे, तो उसके वजह से इंटरेस्ट रेट कम होता है और उससे गवर्नमेंट को काफी फायदा होता है। अब आप बोलोगे कि ये 2.1 लाख करोड़ का तो उनको तो मिल तो गया, लेकिन वो खर्चा क्या करेंगे, यानी क्यों ना वो बांट दे, नहीं, वो डिपेंड्स होता है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। अब ये कौन सी गवर्नमेंट आएगी और गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि ये जो सरप्लस है उसको कहाँ इन्वेस्ट करना है। या तो भाई आ, कहते हैं कि गरीबों को बांट दो और नो फूड ग्रेन ये वो सप्लाई करके आप कर सकते हो, या तो आप दूसरी तरह से टैक्सेशन कम कर सकते हो, वहां से भी बेनिफिट आप दे सकते हो। तो या तो आप रोड ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्चा करो तो वहां से भी हो सके। हर एक का अलग-अलग महत्व होता है। देखो अगर आप रोड ट्रांसपोर्टेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर में करते हो तो उनका बेनिफिट आपको 1 2 3 साल 4 साल में दिखता है। अगर आप टैक्स रेट कट करते हो तो डायरेक्टली टैक्स में थोड़ा बेनिफिट ज्यादा देते हो तो वो डायरेक्टली इंपैक्ट होता है कंज्यूमर स्पेंडिंग पे, और अगर वो कंज्यूमर स्पेंडिंग में खर्चा होता है तो ज्यादा ये एफएमसीजी कंपनीज बेनिफिट। वैसे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर उसमें खर्चा होता है तो एल एंड टी है या आईआरबी है या जो भी ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस में है या इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस में ना, उनको ज्यादा बेनिफिट होता है। और एक होता है फ्री बीज के भाई बांट दो ऐसे ही, कुछ ना कुछ हुआ और आपने बांटना चालू किया, तो ये गवर्नमेंट ऐसी तो नहीं लग रही कि वो फ्रीबीज देगी। हाँ, लेकिन क्या वो टैक्स रेट कट कम करती है या वो इंफ्रास्ट्रक्चर में करती है, वो देखना रहेगा किस तरह से मोदी सरकार करेगी। लेकिन यह एक सबसे बड़ा पॉइंट ये था कि जिसके वजह से आज मार्केट में एक बड़ी रैली आई, जो बताता कि कितनी स्ट्रेंथ है Indian economy. और दूसरा ये चीज बताता है किस तरह से आरबीआई की फंक्शनिंग हो रही है। RBI is one of the best governing body in the world if you talk about central government, क्योंकि Shaktikanta Das is one of the best no governor. तो ये इसके वजह से ना एक बड़ा पॉजिटिव पॉइंट दिख रहा है और मार्केट ने ऑल टाइम हाई टच किया। बात तो ये चल रही थी, जैसे मैंने काफी, अगर आप मेरे सेशंस में जुड़े हो, मैं काफी टाइम से बोल रहा हूँ कि market all time high touch करेगा बिफोर इलेक्शन। अब इतना जल्दी कर लेगा मुझे पता नहीं था, लेकिन हाँ टच हो गया है। और गाइस अगर आप नए हो इस चैनल में, please do subscribe and like this channel. और मैं हर रोज एक वीडियो लाता हूँ आपके पास, so that no you understand market better, क्या मार्केट में चले। Also I try to solve your queries also. So अगर कोई आपके स्टॉक रिलेटेड डाउट है आप पूछ सकते हो नीचे। सो, ये एक चीज थी जो 2.1 लाख करोड़ का जो एक बड़ा बेनिफिट, वो एक सबसे बड़ा रीजन था।
सेकेंड रीजन जो है, जो अब लोग बोल रहे हैं कि भाई एफआईआई जो अभी तक नेट सेलर्स थे, अराउंड 1.2 लाख करोड़ का नेट सेलिंग किया है, अभी उनकी जो शॉर्ट पोजीशन है डेरिवेटिव में वो कम होती जा रही है, वो रिवर्स होने लगेंगे। तो अगर वो रिवर्स हो रहा है और अगर डीआई में बाइंग होती है, देखो एक सिंपल है, अगर ये मैं बोलूँ कि आज जिस तरह से एक नो बाई हुआ है, इसका मतलब ये भी है कि एफआई ने कुछ पोजीशन रिवर्स की है। अगर ये पोजीशन रिवर्स हो रही है और आगे जाके एफआई भी अगर इन्वॉल्व होने लगते हैं तो that is very positive. DI तो ऐसे ही बाय करे, मैंने मेरे लाइफ में आज तक कभी देखा नहीं इतना डीआईआई का फ्लो। ओके, जिस तरह से रिटेल इन्वेस्टर इन्वेस्ट करे इतने सालों से, 15-20 साल से ये मार्केट में हूँ, जिस तरह से उत्साही रिटेल इन्वेस्टर हो आज तक मैंने कैसे देखा नहीं है कभी, म्यूचुअल फंड हो या डायरेक्ट इक्विटी हो, वो उसके सामने अभी नमन ये एफआईआई भी करेंगे। देखो ये एफआई तो आते हैं जाते हैं, ऐसा कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन अगर शॉर्ट पोजीशन खड़ी गई है और मार्केट ऊपर ही ऊपर जा रहा है तो उनको शॉर्ट पोजीशन कवर करने में तो मार्केट में अपने आप रैली आ जाती है। एफआईआई भी आएंगे, जैसे ही उनका इंटरेस्ट रेट कट होगा वो आएंगे। अब वो एक महीने बाद आएंगे, दो तीन एक दो क्वार्टर में आएंगे, वो हमें पता नहीं है, लेकिन आने की बहुत संभावना है। लेकिन ये जो कल न्यूज आई उसके वजह से काफी हद तक नो सिनारियो बदल गया और एफआईआई का जो आउटलुक है आ, इंडिया के बारे में भी बदलेगा। So that is a very very positive point. तो एक एक ये भी पॉइंट था कि एफआईआई शायद रिवर्स होगा, इस तरह से मार्केट ने ऑल टाइम हाई अभी टच किया। लेकिन एक चीज समझ लो कि आपने all time high before election किया है, लेकिन यानी इलेक्शन में जब आप जा रहे हो ऑलरेडी हैवी होके जा रहे हो, सो कोई गलती की गुंजाइश नहीं है। अगर गलती से भी मोदी सरकार 300 तक नहीं पहुंची या 350 तक नहीं पहुंची, चलो 400 हो गया तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन उससे नीचे है तो हाँ मार्केट अच्छा खासा गिरेगा। लेकिन अगर ऑलरेडी हम लोग बहुत हैवी होके जाते हैं तो क्या होता है कि ज्यादा गेन नहीं बचता इलेक्शन के बाद। नॉर्मली इलेक्शन के दिन फिर करेक्शन आ जाता है एक दो वीक के बाद, फिर वापस ट्रेन पटरी पे आ जाती है। लेकिन एक तरह से ये इलेक्शन बाइंग दिख रही है, विक्स भी ऑन अ हायर साइड है, but this is one of the very very positive thing which has happened to Indian economy. अब होपफुली दिस शुड कंटिन्यू. तो ये चीज है। अब दूसरी एक पॉइंट जो मैं बताना चाहता हूँ वो है स्मॉल कैप मिड कैप में भी एक अच्छी खासी रैली आई है। अगर देखो ओवर द टाइम, ये this is the third reason कि काफी सारे इन्वेस्टर अभी स्मॉल कैप मिड कैप में वापस एंटर हुए हैं। उनको लग रहा है ठीक है ये रैली सस्टेनेबल है और धीरे धीरे अब दे सच बोलो तो जितने भी डीप आए रिटेल इन्वेस्टर बढ़ बढ़ के पैसा डाल रहे हैं, either direct equity, mutual fund और किसी हर तरह से भी, लेकिन वो डाल रहे हैं क्योंकि उनको पता है जो पैसा यहाँ बनेगा वो दूसरे एसेट क्लास में नहीं बनने वाला है और this is the way to go. Long term में सही में इंडिया एक सोने की चिड़िया है, आप कितना यूज कर सकते हो वो आप पे है। अगर आपकी दूरदर्शिता ज्यादा है, अगर आप सारा लंबा सोच सकते हो, आप यहाँ बड़ा पैसा कमा सकते हो। और वही चीज आप देखिए स्मॉल कैप मिड कैप में एक वापस रैली आई है।
which is very positive और वो रहेगी, वो रहेगी। देखते हैं अब इलेक्शन आएगा तब क्या होगा, लेकिन ये ये एक अच्छा पॉइंट है रिटेल इन्वेस्टर के लिए वापस आना मार्केट में। और ऐसे भी मार्केट गिरा कहाँ था, अगर आप बात करो बाईस हजार आठ सौ तक गए थे, फिर वो इक्कीस हजार आठ सौ तक आए, एक हजार point which is less than three to four percent. लेकिन दूसरा क्या एक फोर्थ रीजन जो मैं आपको बताऊं कि यूएस में एक मैसिव रैली है, यूएस का मार्केट बम्पर है। अगर आप देखो कल जो जेरोम पावेल का जो इंटरव्यू हुआ था, उन्होंने he was not so doubtful, I mean he was not so hopeful कि इंटरेस्ट रेट कट इतना जल्दी होगा। लेकिन अगर आप देखो ओवर द टाइम, कल की बात करें डाउ जोन्स में जो एनवीडिया का रिजल्ट आया ना, बम्पर था, सुपर डुपर हिट। ओके, अब सब लोग बोल रहे थे कि भाई एनवीडिया के दिन खत्म हो गए, वो गिरेगा। 2.5 ट्रिलियन डॉलर का वो हो गया है मार्केट कैप, 2.5 ट्रिलियन डॉलर, बीएसई का 5 ट्रिलियन डॉलर है, अपने मार्केट का आधा तो सिर्फ एनवीडिया है। और वो कितना, अभी एक साल पहले वो एक ट्रिलियन डॉलर पे था, एक ही साल में वो 2.5 ट्रिलियन डॉलर का। सोचो किस तरह की तेजी आई है। अगेन उनका अगर आप टेस्ला और गूगल मिला, दोनों को मिला के इतना मार्केट कैप सिर्फ एनवीडिया ने कैप्चर कर लिया है। अगेन दूसरी जो बड़ी बात है कि ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की रैली है ये सस्टेनेबल है, इसलिए आपको पता होगा मॉर्गन स्टैनली ने डाउ जोन्स का अपग्रेड करके उन्होंने बोला था कि हम लोग अपग्रेड कर रहे हैं, और वो जो बेरिश थे उन्होंने यूएस का मार्केट को अपग्रेड किया। सो क्या बताए, एक बड़ी रैली दिख रही है यूएस में भी, और वहां रिजल्ट बहुत ही अच्छे आ रहे हैं, बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। इसलिए जो इंटरेस्ट रेट कट का सिनारियो था जिसके वजह से सब परेशान थे, लेकिन भाई डाउ जोन्स और नास्डेक तो अपनी ही दुनिया में है, वो ऑल टाइम हाई टच कर रहे हैं। देखो उनको भी देखो, एक कोई भी कंट्री होती है उनके लिए क्या है, at the end of the day earnings, earnings आ रही है तो उनको कोई टेंशन नहीं, इंटरेस्ट रेट कब कट होगा। हाँ, अर्निंग्स नहीं आती है तो मार्केट फॉल होता है। तो ये चीज हमेशा आपको ध्यान में रखनी है। तो वहां अब अर्निंग्स आ रही है और Nvidia was one of the X factor. अब एनवीडिया का इतना अच्छा रिजल्ट आने से एक चीज तो मालूम है कि वहां तेजी रहेगी, क्योंकि उसका इम्पैक्ट भी आज आपने यहाँ के मार्केट में, वहां तो कब के ऑल टाइम हाई टच कर रहे थे, हम लोग काफी पीछे थे, आज हमने भी ऑल टाइम हाई टच कर दिया। तो that is also one of the reason कि ये हुआ है। और दूसरा एक रीजन जो आ, मैंने आपको बताया कि over the period, over the period election का जो एक आ, कहते हैं ना कि डर था कि मोदी जी आएंगे नहीं आएंगे, वो चीज चली गई है। अब market is rest assured that Modi ji is coming into the power, तभी ये ऑल टाइम हाई टच करेगा, नहीं तो ये ऑल टाइम हाई टच नहीं करेगा। आपको पता है थर्ड फेज और फोर्थ के बीच फेज में क्या मार्केट गिरा था, तब एक जब इक्कीस हजार आठ सौ आए तो सब क्या सोचने लगे थे, भाई लो टर्न अराउंड है।
लो वोटर्स कम वोटर्स जा रही वोट करने, इसका मतलब क्या है मोदी जी आ नहीं रहे। लेकिन अगर ये ऑल टाइम हाई टच है तो ये जो फिफ्थ फैक्टर है ऑल्सो बिग फैक्टर के मोदी जी आ रहे हैं और इसलिए market all time high touch करे। अगर आप 2014 ले लो, 2019 ले लो, दोनों में भी पहले ही इलेक्शन के दिन पहले ही उन्होंने मार्केट ने ऑल टाइम हाई टच किया। तो वही सीक्वेंस इस बार रिपीट हो रहा है जो मैंने आपको पहले भी बताया था। तो इसमें कुछ नया नहीं है, ये चीज ट्रेंड है और होपफुली ये ट्रेंड कर रहा है। और ऊपर से मोदी जी और अमित शाह ने बोल दिया कि भाई चार जून से पहले इन्वेस्ट कर दो क्योंकि उसके बाद मार्केट काफी बना है। तो ऐसे ही रिटेल इन्वेस्टर सब नो सब कुछ बेच बाच के मार्केट में आ गए। जिस तरह से रैली हो रही है, जिस तरह से लोग कूद रहे हैं शेयर्स लेने के लिए, दिखाते हैं कि कितने उत्साही है स्टॉक शेयर मार्केट में सब लोग के हाँ भाई अच्छे दिन आने वाले। तो होपफुली ये अच्छे दिन कंटिन्यू करेंगे। और ये जो मैंने पांच रीजन बताए वो मेन पांच रीजन जिसके वजह से मार्केट आप ऑल टाइम हाई टच किया। बाय द वे जाने से पहले गाइस अपने अगर अपना ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो do like and share it to everyone. Also हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कीजिए। ओके, अब हम लोग बात करेंगे आपकी क्वेरीज को, जो आपने काफी लोगों ने कल क्वेश्चंस लिखे थे। कल हमारे जो सेगमेंट थे जहां हमने बात की थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड कब हम लोग टच होंगे, मे बी पंद्रह साल में उस पर बात हुई थी। चले वो आपके क्वेश्चंस लेते हैं और आपको चाहिए तो आप लिख सकते हैं questions down the comment box. तो, तो चलो पहला क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन है आ, शिव कुमार शिव कुमार Gopinathan two three nine two, Sterling Tools can we continue holding. Sterling Tools ने बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिया। ओवरऑल अगर अगर रिजल्ट यानी अच्छा ओवरऑल डिसेंट रिजल्ट था, लेकिन एक स्टैग्नेशन है। आ, अगर आप बात करोगे तो वो बीस परसेंट से सीएजीआर से ग्रो हुआ है। ओके, तो रिजल्ट ओके है, लेकिन ऑटोमोबाइल अगर स्टॉक्स अगर सब अगर गिनोगे तो उसमें तो काफी तेजी आई, उस तरह से स्टर्लिंग में इतनी तेजी नहीं आई। तो लेकिन हाँ, अगर आपको रहना है वो कुछ फास्टनर के बिजनेस में है। सो ओवरऑल मैं मेरे हिसाब से नो स्टर्लिंग टूल को आप होल्ड कीजिए, लेकिन एक चीज यहाँ देखिए, आप क्वार्टरली रिजल्ट देखते रहना क्योंकि उस तरह का बम्पर रिजल्ट नहीं है, लेकिन डिसेंट रिजल्ट है। और ये चीज आपको ध्यान में रखने की क्योंकि at the end of the day अगर डिसेंट रिजल्ट नहीं है और आगे जाके भी रिजल्ट में थोड़ी भी डीप आ रही, प्लीज गेट आउट, क्योंकि काफी बेटर ऑटोमोबाइल स्टॉक्स और वो सब है। अच्छा, ऑटोमोबाइल से बात हुई, आज मैं शाम को एक लाइव सेशन करने वाला हूँ नौ बजे और नौ बजे, और वो टाइटल है top automobile stocks, top five automobile stocks. So please please attend that session. मैं लिंक यहाँ दे दूंगा कमेंट बॉक्स में, जो उसे क्लिक करके आप अटेंड कर सकते हो। दूसरा एक क्वेश्चन है मंजू परमार नाइन वन सिक्स जीरो का कि please analyse Consolidated Fin Invest and Holding Limited. अब ये कंपनी ऑनेस्टली स्पीकिंग अ, मैंने देखी और मुझे कुछ अट्रैक्टिव नहीं लगा। वो ऑलमोस्ट पी टू का है और उनका प्रॉफिट भी कुछ नाइन टेन करोड़ का है। आई थिंक ऐसे कंपनी में आपको नहीं जाना चाहिए Manju Parmar. There are much much better stock available. अगर आप एनबीएफसी की बात करें या ब्रोकिंग बिजनेस की बात करें या बैंक की बात करें, वहां आप जाइए। Over the time I don't think कि इसमें कुछ है, क्योंकि देखो जब मार्केट तेजी में और अगर आपका स्टॉक परफॉर्म नहीं करे यानी कुछ गड़बड़ है, जाके देखिए क्या रीजन है, क्यों इतना अंडर परफॉर्मेंस है। और कोई मतलब नहीं यहाँ आए हो आप मार्केट में कमाने के लिए, और ये स्टॉक ऐसा नहीं कि जहां मुझे लग रहा है कि आपको बने रहना चाहिए। Again guys, this are all suggestion from my side, यहाँ कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मैं खुद चार्टर अकाउंटेंट और सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हूँ, लेकिन हम लोग सर्विस प्रोवाइड करते हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जहां हम स्टॉक रिकमेंडेशन प्रोवाइड करते हैं। लेकिन ये आपके हिसाब से आप एनालिसिस के डिसीजन लेना, this is just a suggestion from my side, just a disclaimer. Okay, क्योंकि भाई सेबी वाले बहुत स्ट्रिक्ट है, अगर कुछ यहाँ वहाँ हुआ तो भाई हमारी गर्दन पकड़ लेंगे। ओके, चलो पंकज डिमरी 9067 ने लिखा है कि भाई आपका व्यू कैसा है एसबीआई ऑटोमोटिव एनएफओ। अब ये नया एनएफओ है, न्यू फंड ऑफर आया है और वो ऑटोमोबाइल्स के बेस पे। आई थिंक ये ओवरऑल एक नई थीम है। देखो क्या होता है कि म्यूचुअल फंड्स भी है ना, नई नई थीम पे म्यूचुअल फंड्स एनएफओ लाते हैं और या तो नई स्कीम चालू करते हैं। उनका मोटो यही होता है कि ग्रैब करना अटेंशन इन्वेस्टर का। तो आपने पहले भी काफी सेक्टर स्पेसिफिक जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर का स्पेसिफिक, इंफ्रा इंफ्रा जब बहुत बात है तो इंफ्रास्ट्रक्चर के फंड्स आते हैं, जब बैंकिंग में आते हैं तो बैंक्स का आता है। सिमिलरली ये ऑटोमोटिव का भी आया है। अगर आपको ऑटोमोटिव सेक्टर में डालना है, यानी आपको पता नहीं चला कि भाई आ, आ, कौन सा ईवी व्हीकल में आगे जाएंगे और ऑटो एंसिलरी ऑटो कंपनीज का कॉम्बिनेशन हो, तो आप जा सकते हो। Overall I am not a big fan of this type of fund, लेकिन दैट डिपेंड्स ऑन यू, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आप डायरेक्टली स्टॉक्स में इन्वेस्ट करोगे वो बेटर है। आज मैं शाम को जैसे बोला कि मैं सेशन लेने वाला हूं जहां मैं काफी डिटेल में जाऊंगा कि कैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर परफॉर्म कर रहा है और एज ए इन्वेस्टर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, तो वो जरूर अटेंड कीजिए पंकज डिमरी, उसमें आई थिंक आपको काफी सारा इंफॉर्मेशन मिलेगा। User S M nine K L six U बोल रहे हैं कि भाई how is ingersoll rand. Ingersoll rand मैंने देखा और ओवरऑल ये स्टॉक है ना, आ, अच्छा स्टॉक है। ओवरऑल उन्होंने रिटर्न भी अच्छा दिया है। अगर मैं बात करूँ तो उनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी अच्छी खासी है, अगर थोड़ा हाई पीई है अराउंड सिक्सटी से, लेकिन अगर फाइव इयर्स का मैं सी ए जी आर रिटर्न देखूँ ना तो ऑलमोस्ट फिफ्टी थ्री परसेंट है, which is good, which is good. और अगर ये बात करें तो ये stock I think consistently profit में है और अच्छा प्रॉफिट कर रहा है। आई थिंक इसमें आपको बने रहना चाहिए अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया हो। So I think future is okay, currently don't sell it and in this good market. देखो मैं तो अभी यही बोल रहा हूँ, किसी को भी बोल रहा हूँ कि कैसा भी स्टॉक हो अभी सेल मत करो, इलेक्शन देख लो क्या आ रहा है, अगर उसमें तेजी आ रही है तब आप सोच लो वहां कहीं और एक स्टॉक में से निकल के आप दूसरे स्टॉक में जा सकते हो, लेकिन अभी नहीं रुक सेल करना चाहिए, रुक जाए इलेक्शन के रिजल्ट तक। फिर रतन चत्र चक्रवर्ती 9935 बोल रहे कि your view on Reliance at current valuation. Reliance is a stock where it's like आप कहते हैं ना कि थोड़ा लॉन्ग टर्म ही सोचना पड़ेगा। ओवरऑल अगर आप देखो कि आपके पास रिलायंस है और जियो, तो उसमें से आपको जियो फाइनेंशियल स्प्लिट हुआ तो जियो फाइनेंशियल और रिलायंस दोनों ऐड करेंगे तो अच्छा खासा रिटर्न आपको मिला है पिछले एक साल में भी। आगे जाके अगर बुलिशनेस रही जिस तरह से है अभी मार्केट में, और कल जाके रिलायंस रिटेल अलग होता है, Reliance oil and gas and Reliance Jio अलग होता है, और रिलायंस जियो में भी आपको पता है कि आरपू का fifteen twenty to twenty five percent price increase आ सकता है। तो अगर वो प्राइस इंक्रीज आ सकता है तो उसमें बेनिफिट काफी मिलेगा रिलायंस को। तो ये चीज हमेशा आपको ध्यान में रखनी है, और उसके वजह से अगर उसका फाइनेंशियल बढ़ा तो उसका डायरेक्ट बेनिफिट रिलायंस को मिलेगा। प्लस उनमें से सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस रिटेल, उसका भी वैल्यूएशन काफी हाई है। तो मेरे हिसाब से आप बने रहे, एक दो साल में अगर डीमर्जर होगा तो I think आपको अच्छा खासा बेनिफिट मिलेगा। तो रतन चक्रवर्ती अगर आप जल्दी में नहीं है तो मेरे हिसाब से reliance industries में बने रहना चाहिए over the term. I think एक दो साल में जब डीमर्जर होगा I think benefit अच्छा खासा होगा। Again just a suggestion, not a recommendation. Balaji Prabhu बोल रहे हैं कि भाई उनको इंडिजीनी आईपीओ शेयर्स एलोकेट हुए तो क्या करना चाहिए आईपीओ के बारे में। इंडिजीनी यूनिक है, नो वो एक ऐसे सेगमेंट है जहां कंपटीशन कम है, उनका रिजल्ट भी ओवरऑल है, और अगर आप देखो ओवर सब्सक्रिप्शन भी इतना हुआ था। मेरे हिसाब से स्टॉक में बने रहे, अभी जस्ट लिस्टेड है। I think you should give one और two quarters at least, but yes things are better Indegene. And आप जब वो लिस्ट हुआ था आपको भी पता है ना, most of the broking house और most of the analyst were saying कि भाई उस स्टॉक में बने रहो, और मेरे हिसाब से भी ये बने रहे, क्योंकि let's see एक दो क्वार्टर में कैसा रिजल्ट आता है, then you take a decision. Pankaj Jain बोल रहे हैं कि गुड आफ्टरनून, प्रीति इंजीनियरिंग और bls international का रिव्यू देखना है। पीटी इंजीनियरिंग ओवरऑल स्टॉक अच्छा है, रिजल्ट अच्छा है, ऑलमोस्ट अगर ये स्टॉक बोले तो इतना महंगा नहीं है, पी अराउंड 31 का है। और अगर हम लोग ओवरऑल बात करें ना तो उनका C A G R around 79% का है, तो डिसेंट इनफ ओवरऑल उन्होंने प्रॉफिटेबिलिटी दी है कुछ सालों में। इंजीनियरिंग गुड्स है और आ, उनका ऑटोमोटिव सेक्टर में काफी अच्छा आ, पकड़ भी है, तो मेरे हिसाब से उसमें बना रहना चाहिए। इवन bls international आपको पता है one of the giant In visa business. Even पाँच साल के मैं बात करूँ 59% से सीएजीआर से ये बेसिकली रिटर्न दिया है ये स्टॉक ने। अब bls international भी मेरे हिसाब से आगे जाके जब ये सब थोड़ा ओवरऑल कनाडा और वो सब का इशू चल रहा है, but I think things will get settle down, geopolitical things will get settle down, तो मेरे हिसाब से ना things will be much much better. So bls international भी आई थिंक प्रॉफिटेबिलिटी वाइज उन्होंने अच्छा ग्रोथ किया है, तो ये चीज रख के I think both pitti and BLS has done very well. I think you should you should keep it. Again sorry मैं ये बार बार रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन भाई मुझे बोलना पड़ता है क्योंकि ये रिकमेंडेशन नहीं है। मैं रिकमेंडेशन देता हूँ तो मेरी सर्विस में मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वो आप देख सकते हो, बट यहाँ सजेशन है, लेकिन हिस, दोनों स्टॉक अच्छे हैं और आप रख सकते हो। फिर मोहित का एक क्वेश्चन है कि आ, या मोहित ने बोला thank you very much sir for the wonderful explanation every time and for your support. तो thank you Mohit. And guys आप लोगों का प्यार ही है जो हम लोग बने रहते हैं यूट्यूब चैनल और आपको you know ऑलमोस्ट राह दिखा दे देते। लेकिन हाँ, अगर आपको ये आज तक यहाँ रखते हैं गाइस, मोर क्वेश्चन हम लोग आ, कल ले लेंगे। और जैसे बोला आप put it in the comment box, मैं ट्राई करूंगा कि नेक्स्ट सेशन में लेने का। So hope you like this video, do share it to everyone, और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम। और हाँ, जाने से पहले गाइस शाम को 9 बजे जरूर आना, वो ऑटोमोटिव का जो मैं सेशन है जहां मैं आपको बताऊं टॉप 5 स्टॉक्स कौन से हैं जिसमें आप इन्वेस्ट करते हैं, कर सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं शाम को 9 बजे and I will see you soon. Bye, see you, bye bye.